अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं हमारे यूट्यूब पे के पे कमेंट के ज़रिए भी और मेरे whatsapp ग्रुप में भी कि मेरा mofa हुए बहुत दिन हो गया, लेकिन अभी तक मेरा वीज़ा क्यों नहीं लगा, क्या दिक्कत हो सकती है, क्यों नहीं मेरा वीज़ा लग रहा है। और इसके अलावा मेरा मेडिकल हो गया लेकिन अभी तक मेरा mofa नहीं हुआ। बहुत सारे लोग सवाल कर रहे हैं, बहुत सारे लोग एजेंटों को पैसा भी दे चुके हैं, ऑफिस में भी पैसा दे चुके हैं और उनका काम नहीं हो रहा है, जिससे लोगों को परेशानी बहुत ज़्यादा हो रही है और इनको पता नहीं चल रहा है कि आखिर मेन कारण क्या है, मेन वजह क्या है कि मेरा वीज़ा नहीं लग रहा है या फिर मेरा mofa नहीं हो रहा है। तो ये वीडियो मैं आज इसी टॉपिक पे आपके साथ शेयर बता, बताने वाला हूँ आपको, ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके और आपको फिर दोबारा किसी से कोई सवाल पूछने की ज़रूरत भी ना पड़े। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके और वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फिर चलिए आगे बढ़ते हैं। आज कोई कमेंट नहीं होगा, बस डायरेक्ट मैं आपको अपडेट ही बताने वाला हूँ। पहले क्या होता था कि <clears throat> मेडिकल जो, जो इंटरव्यू होता था इंडिया में होता था, इंडिया में ही उसका सिलेक्शन हो जाता था, कंपनियां उसकी सिलेक्शन, सिलेक्शन, सेलेक्ट नहीं करती थी, ठीक है। लेकिन फिर उसके बाद वीज़ा तुरंत उधर से कंपनी भेज देती थी, फिर अपना मेडिकल करा के आदमी लोग चले जाते थे। इसमें आसानी थी, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होती थी। लेकिन अभी क्या हो रहा है, इंटरव्यू आप इंडिया में दे रहे हो लेकिन आपका सिलेक्शन सऊदी से हो रहा है, सऊदी कंपनी खुद सिलेक्शन कर रही है। जिनको मान के चलिए जो भी जितने लोग भी इंटरव्यू दिए हैं उनका सबका इंटरव्यू की कॉपी सऊदी कंपनी को भेजा जाता है, फिर वहाँ से उनको सिलेक्शन किया जाता है। तो जो लोग सेलेक्ट होते हैं उनको बोला जाता है कि भाई पहले आप मेडिकल करा कर मुझे फिट रिपोर्ट देंगे तभी मैं आपको वीज़ा अलाउड करूँगा, ऑफिस वाले को बोला जाता है। तो इसमें क्या करते हैं ऑफिस वाले और जो एजेंट होते हैं वो भी बेचारे मजबूर हो जाते हैं। उसमें इनकी भी कोई गलती नहीं होती है क्योंकि उन भी मजबूर हो जाते हैं। जब तक कोई लोग मेडिकल रिपोर्ट नहीं भेजेंगे तब तक वीज़ा इशू नहीं हो करेगा वो कंपनी। और जब ये लोग मेडिकल रिपोर्ट भेज देते हैं तो फिर कंपनी की बात होती है, उसके मन की बात होती है, कभी वीज़ा जल्दी निकाल देती है, कभी लेट करती है। तो कंपनियों की तरफ से लेट ज़्यादा हो रहा है, वीज़ा नहीं इशू कर रहा। मेडिकल होने के बाद भी ये लोग वीज़ा बहुत कम इशू कर रहे हैं। और जब वीज़ा इशू, इशू ही नहीं करेंगे तो आपका वीज़ा लगेगा कैसे? इसी के चक्कर में जितने लोग मेडिकल कराए हुए हैं तो मेडिकल कराने के बाद लोग mofa भी अपडेट कराना पड़ता है रिपोर्ट के लिए। तो मजबूरन में क्या करता है कि एजेंट या ऑफिस वाला उसका mofa अपडेट कर देता, तो mofa हो गया लेकिन वीज़ा अभी आया नहीं। क्यों नहीं आया? क्योंकि कंपनी ने उधर से वीज़ा भेजा नहीं, वहाँ से वकाला कराया नहीं। जब उधर से कंपनी आपका वीज़ा भेजी ही नहीं है, वकाला ही नहीं हुआ है, तो आपका वीज़ा लगेगा कैसे? ठीक है ना। यही मेन पॉइंट है, मेन बात यही है कि कंपनी की तरफ से वीज़ा इशू नहीं हो रहा। क्योंकि भाई कंपनी की तरफ जब वीज़ा इशू हो जाएगा तो जाहिर सी बात है वो आपका मेडिकल जो हुआ हुआ है उस पर वीज़ा लग जाएगा। एजेंट भी यही चाहेगा, ऑफिस वाला भी यही चाहेगा भाई कि मैं अपना अब बंदे को भेजूं और मेरा काम हो जाए, मेरा भी कुछ फ़ायदा हो जाए। तो इसमें उसको भी फ़ायदा नहीं होता है, उसको बस टेंशन होती है कि कब वीज़ा भेजेगा, कब कंपनी वाले वीज़ा वकाला कराएंगे, कब हमारे हम अपने आदमियों को भेजूं। तो इसी चक्कर में दिक्कत हो जाए। बहुत से केस में ऐसा भी होता है कि कंपनी की डिमांड होती है पचास आदमियों की, इंटरव्यू लेती है सौ आदमियों की, उसमें से पचास आदमियों को सिलेक्ट करते हैं और सिलेक्ट करके बोलते हैं ठीक है आप मेडिकल करवाइए, मैं वीज़ा भेजता हूँ। ठीक है, आप एजेंट क्या किया, ऑफिस वाले क्या किया, पचास लोगों का मेडिकल करा दिया और आप कंपनी क्या की, पच्चीस वीज़ा भेज दिया कि भाई अभी पच्चीस है भेजा हूँ, ये आदमियों को भेजिए, फिर मैं दोबारा आदमी के लिए दोबारा वीज़ा भेजूँगा। अब इसमें मामला फंस जाता है, पच्चीस का काम हो जाता है और पच्चीस का लटक जाता है, तो पच्चीस का क्या होता है, मेडिकल एक्सपायर हो जाता है। यही सारे खेल चल रहे हैं और ज़्यादातर खेल ये सऊदी से चल रहे हैं, ना कि इंडिया से चल रहे हैं। लेकिन कुछ एजेंट हैं जो पैसों से चक्कर में क्या करते हैं, मेडिकल करा लेते हैं ताकि आदमी कहीं भाग कर जाए नहीं। कुछ एजेंट ऐसा भी करते हैं कि मेडिकल करा कर रख लेते हैं ताकि आदमी कहीं इधर उधर ना जाए, मेरे पास से ही काम कराए, उनके पास वीज़ा होता नहीं है, ठीक है ना। इसके अलावा आप लोगों की भी बहुत सारी गलतियां होती है। mofa होते ही आप लोग पूरा पेमेंट कर देते हो ऑफिस वाले को या फिर एजेंट को, तो आपको ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करें। जो ऐसा करेंगे उनके उनका कुछ नहीं होने वाला, उनका कुछ भी नहीं हो पाएगा, ठीक है ना। तो मैं इसलिए बोलता हूँ mofa पर आप पैसा मत दीजिए। mofa का मतलब कुछ नहीं है कि mofa मतलब ये नहीं हुआ कि आपका वीज़ा लग गया, लग ही जाएगा, आपका वीज़ा आ ही गया, इसका कोई मतलब नहीं होता है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, mofa होते ही पूरा पेमेंट कर देंगे, लाख डेढ़ लाख रुपए की पेमेंट कर देते हैं और फिर बाद में क्या होता है कि वीज़ा उनका लगता नहीं है, ये मेडिकल एक्सपायर हो जाता है और फिर चक्कर काटते रहते हैं ऑफिस की और फ़ोन करते रहते हैं कि आज होगा, कल होगा, कल होगा। फिर बोलेंगे भाई मेरा पैसा passport दे दो, फिर उसके लिए भी वो इधर उधर ना चाहेगा, लेकिन पैसा वापस नहीं करेगा। सीधी सी बात है, जो पैसा ऑफिस वाला और एजेंट ले लिया वो आपको वापस करेगा? कभी नहीं करता है। बहुत सौ में आपको आठ दस ऑफिस वाले ही ऐसे मिलेंगे जो वापस कर देंगे काम नहीं होने पे, लेकिन बाकी तो सब खा ही जाते हैं, या देंगे भी तो आधा अधूरा पैसा देंगे, पूरा पेमेंट नहीं करेंगे। इसलिए मैं बोलता हूँ भाई लोग, जब तक आपका visa stump ना हो जाए एक पैसा मत दो, आठ दस हज़ार रुपये दे दो, इससे ज़्यादा पैसा मत दो। पैसा अपने पास रखते रहोगे तो सेफ रहेगा, ऑफिस वाले के पास सेफ नहीं रहेगा, ठीक है ना। तो mofa पे आप लोगों को पैसा बिल्कुल भी नहीं देना है, ठीक है ना। mofa होने से कोई कोई मतलब नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। कोई ऑफिस वाला बोले कि मैं आपका mofa अपडेट कर दूँ या पेमेंट कीजिए, उसको बोलिए भाई दस हज़ार रुपये करिए, visa stump होते ही मैं आपको पूरा पेमेंट कर दूंगा। तो ऐसे में दिक्कत को नहीं होती है। बहुत सारे लोग टिकट के हवाले से भी पूछते हैं कि मेरा कि मेरा हो गया, मैं टिकट भी नहीं करा रहा है, मेरा visa stamping हो गया, टिकट नहीं करा रहा। तो इसमें भी यही कारण होती है भाई कि क्योंकि कंपनी ग्रुप की वीज़ा भेजती है तो ये लोग ग्रुप में ही सबको एक साथ ही भेजते हैं ताकि लोग वहाँ पर पहुँचे एक साथ पहुँचे और कोई दिक्कत ना हो। और इसके चलते टिकट में भी लेट हो जाती है। लेकिन आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है, वो तीन महीने से पहले आपको ज़रूर भेजेगा, चाहे जैसे भी हो। तीन महीने से पहले एजेंट आपको आपकी फ़्लाइट ज़रूर कराएगा। उसको भी चीज़ की पता है कि अगर तीन महीने से पहले मैंने उनको भेजा नहीं तो वो लोग उन लोगों का वीज़ा एक्सपायर हो जाएगा, फिर दिक्कत हो जाएगी, बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाएगी। तो तीन महीने से पहले पहले वो आपको ज़रूर भेजाएगा, क्योंकि ग्रुप में भी भेजते हैं वो लोग, खासकर क्योंकि ग्रुप में टिकट उनको सस्ता मिलता है और थोड़ा फ़ायदे के लिए भी। बहुत सारे सवा खास के भी वीज़ा भी जाते हैं, उनको भी लोग ग्रुप के चक्कर में लटका कर रखते हैं कि नहीं कपिल इजाज़त नहीं दे रहा है, या फिर बोलते हैं कि उधर से कंपनी की तरफ से कोई कंफर्मेशन मैसेज नहीं आया है, कंपनी बोली आदमी को रोक कर रखे। नहीं भाई, जब कंपनी वीज़ा निकाली है तो मंगाने के लिए, आदमी को मंगाने के लिए वीज़ा निकाले, पैसा खर्च किए, ये नहीं कि वहाँ इंडिया पर रखने के लिए, ठीक है ना। तो टिकट में तो एजेंटों का ज़्यादातर हाथ होता है कि लेट करते हैं और कुछ नहीं होता है। और अगर आपको नहीं पता है कि आपका वीज़ा लगा है कि नहीं लगा, आपका mofa हुआ है कि नहीं हुआ है, तो सारा लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से जाकर खुद चेक कर सकते हैं अपने पासपोर्ट नंबर से कि आपका visa stump हुआ है कि नहीं हुआ है, आपका mofa अपडेट हुआ है कि नहीं हुआ है। सब कुछ सारा डिटेल आपको उस लिंक से मिल जाएगा जो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इसके अलावा आपको कोई भी दिक्कत हो, कोई भी सवाल हो, कोई भी कोई भी जानकारी चाहिए आपको, बेहिचक हमारे whatsapp group में ज्वाइन हो जाइए। मेरे whatsapp group का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे आप कोई भी सवाल पूछेंगे, कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं, किसी से भी लेना चाहते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। उसमें आपको कोई चार्ज पे नहीं करना, कोई भी पेमेंट नहीं करना है, बिल्कुल फ्री में आप जो भी सवाल होता है, आपका कोई भी जानकारी चाहिए आपको उस whatsapp group में आपको बिल्कुल आसानी से मिल जाएगा। इसमें कोई पैसा नहीं लगेगा, कोई आपसे पैसे नहीं मांगेगा। हाँ, हो सकता है जानकारी देने में देर हो जाए, क्योंकि बहुत से केस में ऐसा होता है कि जो जानकारी देने वाले बंदे होते हैं या फिर मैं ऑनलाइन उस समय ऑनलाइन नहीं हूँ, अगर आपका ऑनलाइन नहीं होते हैं और आपका सवाल, आपको जो जानकारी होती है, जो आपके सवाल होता है उस पर नज़र नहीं पड़ती है लोगों की, तो आपका जवाब नहीं मिल पाता है। तो एक दो बार ट्राई करेंगे तो इंशाअल्लाह आपका जवाब मिल ही जाएगा। और उससे भी नहीं होता तो मुझे पर्सनल मैसेज भी कर सकते हैं एडमिन के तौर पर, तो हम एडमिन को पर्सनल मैसेज करेंगे तो वो भी आपको उस सवाल का जवाब दे देंगे इंशाअल्लाह। तो वीडियो में फिलहाल के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो जरूर पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।